और देखिए, delhi के राजेंद्र नगर सीट पर उपचुनाव होने हैं। वहीं आम आदमी पार्टी ने दुर्गेश पाठक पर दांव खेला है। दुर्गेश पाठक किन मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ रहे हैं, इसको लेकर Network10 की टीम से आप प्रत्याशी दुर्गेश पाठक ने खास बातचीत की है, सुनवाते हैं आपको।
राजेंद्र नगर विधानसभा के प्रत्याशी आम आदमी पार्टी से उतारा गया है इनको। हमारे साथ दुर्गेश पाठक जी हैं। दुर्गेश जी, क्या एजेंडा रहेगा आप लोगों का चुनाव लड़ने पे, क्या आगे का है,
देखिए, अरविंद केजरीवाल जी की सरकार ने, यहाँ के विधायक ने बहुत काम किया है और लोग खुश हैं और हम चाहते हैं कि ये काम आगे कंटिन्यू रहे। ये काम आगे ज़रूरी है कि अरविंद केजरीवाल जी की सरकार और अरविंद केजरीवाल जी का विधायक आगे कंटिन्यू करे, काम करे। तो मेन एजेंडा यही है, मेन इसी चीज़ पे काम कर रहे हैं। और भी बहुत सारे काम यहाँ पे हुए और बहुत सारे काम अभी होने हैं। तो लोगों के मन में ये भरोसा है कि अरविंद केजरीवाल जी की सरकार ये काम करा सकती है।
किन मुद्दों पे चुनाव लड़ेंगे आप?
देखिए, एक तो जो पहले के काम हमने किए हैं उन मुद्दों पे चुनाव लड़ रहे हैं और आगे की जो परेशानियां हैं लोकली, मोहल्ले वाइज, कॉलोनी वाइज, गांव वाइज जो परेशानियां हैं उसके ऊपर काम कर रहे हैं।
बिल्कुल, आपको क्या लगता है कि राजेंद्र नगर की सबसे बड़ी समस्या क्या है, उसको सबसे पहले दूर करने का प्रयास करें?
देखिए, कॉलोनी वाइज जाएंगे तो समस्याएं पता चलेंगी। लगभग 70 से 80% समस्याओं के ऊपर काम हो चुका है। पानी की पाइपलाइन, स्कूल्स बनने का काम है, वो सारी चीज़ें, मोहल्ला क्लिनिक खुल चुके हैं, सीवर का कनेक्शन बहुत तेज़ी से चल रहा है, तो यहाँ पे CCTV कैमरे लग चुके हैं, तो बहुत सारे काम हो चुके हैं। कुछ काम ऐसे बचे हैं, उन कामों के ऊपर, जैसे 2 UGR बड़े बनने हैं यहाँ पे, एक हॉस्पिटल बनना है, तो इन सब चीज़ों के ऊपर काम करेंगे।
और बेरोजगारी पे भी मुद्दों पे बात करेंगे।
बेरोजगारी के ऊपर तो सरकार काम कर रही है। अगले 5 साल के अंदर 20 लाख नए रोजगार पैदा करने का प्लान।
बिल्कुल, हमारे साथ बात करने के लिए दुर्गेश पाठक थे। इनका साफ तौर पे कहना है कि विकास और बेरोजगारी इनका एजेंडा रहेगा। कैमरामैन अमित के साथ विवेक सिंह, Network 10 Delhi.